आज के इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा chapter escape to the Island. ये लेसन एक adventurous story है। इस स्टोरी में एक Swiss फैमिली होता है। Swiss फैमिली का मतलब है कि एक ऐसा परिवार जो कि स्विट्ज़रलैंड से बिलोंग करता हो। जैसे कि हम लोग इंडियन हैं तो हम लोग को बोला, बोलेगा कोई इंडियन फैमिली, पर जो स्विट्ज़रलैंड से बिलोंग करते हो उसे कहेंगे Swiss फैमिली। तो इस स्टोरी में एक Swiss फैमिली रहता है जो कि डिसाइड करता है कि वे ऑस्ट्रेलिया जाएंगे, वो भी नाव से। तो वे सभी निकल जाते हैं ऑस्ट्रेलिया जाने के लिए समुद्र के रास्ते। पर समुद्र में एक बहुत भयानक तूफ़ान आ जाता है और ये सभी उस तूफ़ान में फंस जाते हैं। और तूफ़ान इतना तेज़ रहता है कि इनका नाव अनकंट्रोल्ड हो जाता है पूरा और एक पत्थर से जाकर टकरा जाता है और वो पत्थर आइलैंड के ही पास रहता है। तो इस स्टोरी में escape to the Island, इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे ये Swiss फैमिली अपना जान बचाता है और एक सुरक्षित आइलैंड में पहुंचता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं line by line explanation. The storm raged for seven days. It increased in fury until on the seventh day we gave up all hope. तूफ़ान जो था वो बहुत ख़तरनाक था सात दिनों तक, और फिर जो सातवां दिन था तूफ़ान इतना ज़्यादा था कि हम लोग सभी उम्मीद छोड़ चुके थे कि हम लोग अब ज़िंदा भी रहेंगे। We were utterly exhausted by then, trying to keep ourselves safe from the storm. और हम लोग पूरी तरीके से थक चुके थे इस तूफ़ान को झेलते झेलते। There was an island not very far from where we were. However, it was impossible to reach because of the storm. वहाँ से कुछ दूरी पर एक आइलैंड थी। आइलैंड होता है कि समुद्र के बीच में जहाँ ज़मीन होता है उसे आइलैंड कहते हैं। तो एक आइलैंड थी जो कि नाव से का, काफ़ी दूर नहीं था, लेकिन तूफ़ान की वजह से उस आइलैंड पर पहुंचना मुमकिन नहीं था। बाय the way, मैं आपको बता दूं कि ये जो कहानी बता रहे हैं कि जो तूफ़ान था बहुत तेज़ था, हम लोग सब हार चुके थे, ये जो स्टोरी बता रहे हैं ये इस Swiss फैमिली के जो सबसे हेड है, यानी कि जो सभी के फादर हैं, वे इस स्टोरी को बता रहे हैं। Okay, my heart sank as I looked at my family in the midst of these horrors. Our four young sons were terrified. My wife looked brave, and as the boys clustered round her, she began to cheer and encourage them with calm and loving words. फिर हेड ऑफ द फैमिली यानी कि फादर बोल रहे हैं कि मेरा दिल पिघल गया इस तूफ़ान के बीच में, इतनी डरावने सीन के बीच में अपने परिवार को देख के। Our four, four young sons were terrified. मेरे जो चारों बेटे थे वे सभी बहुत डरे हुए थे।
My wife looked brave and as boys clustered around her. और मेरी जो वाइफ थी वो काफ़ी साहसी, साहस दिखा रही थी और मेरे सारे बच्चे उसके चारों ओर घिरे हुए थे। She began to cheer and encourage them with calm and loving words. और जो मेरी वाइफ थी वे मेरे बच्चे को चीयर कर रही थी, हौसला दे रही थी और इनकरेज कर रही थी विथ काम, शांत करके, and loving words. We must find some food and take a good supper, said my wife. We cannot fast for too long or it will make us weak. We will need all our strength tomorrow. फिर उसकी वाइफ बोलती है कि हम लोग इतने देर तक भूखे नहीं रह सकते, अगर हम लोग भूखे रहेंगे तो हम लोग कमज़ोर हो जाएंगे, तो इससे बेहतर है कि हम लोग कुछ खा लेते हैं बहुत अच्छा सा, और हम लोग कल अपना सारा ताकत लगा के कोशिश करेंगे उस आइलैंड तक पहुंचने का। Soon it was night and the storm was as fierce as ever. और रात हो चुकी थी और जो तूफ़ान था वो काफ़ी भयानक हो चुका था। At interval we were startled by crashes. और फिर, फिर जब कुछ देर के बाद जो उसका वे सभी चौंक गए, कुछ क्रैश होने का आवाज़ आया, कुछ टूटने का आवाज़ आया। क्या था वो? This crashes announced further damage to our unfortunate ship. और ये जो क्रैश का आवाज़ था इससे हमें ये पता चल गया था कि हमारा जो शिप था वो बुरी तरीके से टूट चुका है अब। A good meal was now ready and the children ate it all up. और अब खाना बन चुका था और सभी बच्चे खाना खा चुके थे। The smaller one fell asleep soon after. और फिर जो सबसे छोटा था वो खाना खाने के बाद तुरंत सो गया। Fritz, who was of an age to be aware of the real danger we were in, kept watch with us. और जो फ्रिंज था जो कि सबसे बड़ा था उसे पता था कि खतरे के बारे में, और वो जगा हुआ था हम लोग के साथ। After a long silence he said, Father, don't you think we might contrive swimming belts for mother and the boys? Fritz काफ़ी देर शांत रहने के बाद अपने फादर को बोलता है कि पापा क्यों नहीं आप एक स्विमिंग बेल्ट बना लें। स्विमिंग बेल्ट आप देखे होंगे, स्विमिंग पूल में अगर कोई जाता है बच्चा नहाने के लिए तो उसके कमर में एक ट्यूब डाला हुआ रहता है, तो उसे स्विमिंग बेल्ट कहते हैं। तो फ्रिट्स अपने फादर को बोलता है कि क्यों ना आप सभी भाइयों और मम्मी के लिए आप स्विमिंग बेल्ट बना दें, और with those we might all escape to land for you and I can swim.
और बोला कि अगर बेल्ट बन जाएगा तो ये सभी आसानी से पार कर जाएंगे और मैं और आप तैर कर उस आइलैंड तक पहुंच जाएंगे। We immediately searched about for what would answer the purpose and fortunately got hold of a number of empty flasks and tin canisters which we tied together with rope so as to form float belts. ये क्वेश्चन सुनने के बाद फादर फिर सोचने लगे कि क्या इसका आंसर दिया जाए। तभी इनके फादर की नज़र गई एक, एक फ्लैस्क की तरफ और कुछ टीन कैनिस्टर की तरफ। आ, तो फिर वे बोले कि ठीक है, हम लोग इसका कुछ बनाएंगे swimming belt. By morning the storm had ended and the sun shone again. और सुबह जब हुई तो जो तूफ़ान था वो थम चुकी थी, रुक चुकी थी तूफ़ान और सन शाइन कर रहा था। I aroused the boys and we assembled on the remaining portion of the deck. We decided to search the ship to see if we could find anything useful. फिर ये डिसाइड किए कि कुछ ढूंढा जाए शिप में जो कि यूज़फुल हो इन लोगों के लिए। I started looking for the supplies of provisions. और इनके जो फादर हैं वो फिर ढूंढने निकल गए खाने पीने का सामान शिप में। And fresh water within our reach, और फ्रेश पानी जो कि ये सभी पी सकें। I knew they were of great importance, और इनके फादर को पता था कि ये सभी बहुत ज़रूरी सामान है। आप शायद ऐसा सोच रहे होंगे कि समुद्र में तो चारों ओर पानी ही पानी है, तो वो पानी को क्या वे सभी नहीं पी सकते हैं? तो वे पानी बहुत ज़्यादा सॉल्टी होते हैं, तो वो पानी को डायरेक्ट पीना सही नहीं रहता है और बहुत ज़्यादा खारा रहता है वो पानी। तो इसीलिए ये सभी पीने का पानी भी लेकर चले थे अपने साथ। तो वे सभी अरेंज किए बाद में पानी अपना। When we had finished searching we reassembled in the cabin. और फिर जब ये सभी कुछ ढूंढ लिए खाने का सामान और पीने का पानी, तो ये सभी एक जगह रखे केबिन में। We all displayed our treasures. Fritz brought flask of water. Ernest produced a cup full of nails, a pair of large scissors and a hammer. Many kinds of other tools stuck out of all his pockets. Even little Franz carries a box of supplies. फिर यहाँ पर जब सब केबिन में ज़रूरत का सामान रख रहा था तो फ्रिंज जो है, फ्रिट्स जो है वो एक बॉटल पानी लेते आया। अर्निस्ट, अर्निस्ट जो है वो एक कैप फुल ऑफ नेल्स मतलब कांटी लेते हुए आया। A pair of large scissor एक बड़ा सा कैंची लेते हुए आया। एंड अ हैमर एक हथौड़ा भी लेते आया।
Many kind of other tool stuck out of his pockets, और भी बहुत अलग अलग तरीके का सामान था उसके पॉकेट में। Even little French carries a box of supplies, और जो सबसे छोटा फ्रेंच था, भाई का नाम है ये फ्रेंच, वो भी बहुत सारा सामान लेकर आया। Well done French, I said. फिर वो फ्रेंड्स को बोले well done. Won't you praise me too, said my wife. और फिर उसकी वाइफ बोली कि क्या आप मेरी तारीफ़ नहीं करेंगे? I have nothing to show but I can give you good news. फिर इनके फादर बोले कि मुझे तुम्हें देने के लिए तो कुछ नहीं है, पर मेरे पास तुम्हारे लिए एक गुड न्यूज़ है। Some useful animal are still alive. कुछ यूज़फुल एनिमल जो है वो अभी भी ज़िंदा है। A donkey, two goats, six sheep, a ram and a cow. They were nearly dead from starvation, but I am just in time to save their lives by taking food to them. Fritz के पापा फ्रिट्स की मम्मी को बोले कि तुम्हारे लिए एक गुड न्यूज़ है कि कुछ जो जानवर हैं वो अभी तक ज़िंदा हैं, जिसमें कि एक गधा है, दो बकरी है, छः भेड़िए हैं और एक गाय है। They were nearly dead from starvation, और वे सभी अब मरने ही वाले हैं भूख के कारण। But I was just in time to save their lives by taking food to them, और मैंने उसका, मैंने उन सभी का जान बचा दिया उनको समय पर खाना देकर। All these things are excellent indeed, said I, but Jack here has presented me with a couple of huge hungry useless dogs who will eat more than any of us. इसका मतलब है कि वे बोले कि सभी कुछ तो ठीक था, पर जैक जो है वो मेरे सामने एक कपल ऑफ ह्यूज हंग्री, कुछ भूखे जानवर को लाकर रख दिए, कुछ कुत्ते को लाकर रख दिए जो कि हमसे भी ज़्यादा ये सब खा लेगा। ओ papa, they will help protect us when we get on shore, cried Jack. और फिर जैक गुस्सा कर बोलता है कि पापा ये जो कुत्ते हैं ये हमारी प्रोटेक्शन करेंगे जब हम लोग समुद्र के किनारे पहुंच जाएंगे तो। No doubt they will if ever we do get on shore, Jack, but I must say I don't know how to how it is to be done. फिर वे बोले कि कि इसमें कोई डाउट नहीं है कि वे हमारी मदद नहीं करेंगे, पर यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि हम लोग आइलैंड तक पहुँचे कैसे। Can't we can't we each get into a big tub and float there, returned he. फिर जैक बोलता है कि क्यों ना हम लोग एक बिग टब में घुस जाएं और फिर वहाँ तक उस टब से तैर कर जाएं। I have often sailed easily like that round the pond at home. फिर जैक बोलते हैं कि हम ऐसे बहुत बार हम तैर चुके हैं जब हम अपने पॉन्ड में, तालाब में नहाते थे घर पर। तो My child, that is a brilliant idea, I said. फिर इन जैक के फादर बोले कि ये बहुत ही अच्छा आइडिया है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं। पार्ट टू कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू। पार्ट टू का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।